वो कहते हैं ना कि दुनिया में दो लोग अगर आपके साथ हों तो आप हर दुख, हर तकलीफ़ से पार निकल सकते हो। एक हमारी माँ और दूसरा भगवान। अगर ये दोनों हमारे साथ हो तो हम हर तकलीफ़ से बाहर निकल सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति, आप सबका मेरे ब्लॉग में स्वागत आज हमारी रेसिपी है mutton और उससे पहले मेरी माँ ने नाश्ते में आलू चने की सब्ज़ी और रोटी बनाई थी और अभी वो भगवान को भोग लगा रही है और भोग लगने के बाद हम लोग सब खाएँगे और स्टार्ट करेंगे हमारी नेक्स्ट रेसिपी। ये तो सबसे पहले हम एक किलो mutton लेंगे, उसे अच्छे से साफ़ करेंगे, हम लोग क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद हमने उसमें आधा किलो प्याज, लगभग 500 ग्राम प्याज को कट किया है। मीडियम साइज़ में आपको प्याज को कट करना है और प्याज हल्की ब्राउन होने के बाद उसमें हम mutton डालेंगे और mutton को हम अच्छी तरह से डालकर अच्छी तरह से क्लीन कर, ये रेड अभी आपको दिख रही होगी mutton क्योंकि ये बिल्कुल ताज़ी फ्रेश mutton यूज़ की गई है इसके लिए। तो इसमें इसको धोने के बाद भी इसकी रेडनेस अभी तक गई नहीं, mutton की जो रेडनेस थी वो पूरी तरह से निकली नहीं, पानी रहने के कारण उसमें रेड थी। अब इसे हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे, इसे चलाएंगे और ये देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम थोड़ी देर के लिए इसे रेस्ट करने देंगे और उसके बाद हमें फिर थोड़ी थोड़ी देर पे आप लगभग पाँच मिनट की देरी पे इसे चलाते रहें। और अभी मैंने इसे कवर किया है। उसके बाद अब हम मसाले की प्रिपरेशन करते हैं। तो उसके लिए मैंने लिया है तो गोल मिर्च एंड जीरा और उसके साथ लाल मिर्च और लहसुन और थोड़ी सी ये हल्दी पाउडर, तो माफ़ कीजिएगा। और अभी हम थोड़ी देर पंद्रह मिनट हो चुकी है और हमारी mutton थोड़ी रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो पहले हम मसाले को पीसेंगे। तो आप देख सकते हो कितनी मसाले इसमें डलने वाली हैं, लगभग दस लाल मिर्ची है। पता है पिसी हुई मसाले डालने से अच्छा आप अगर इसे पीस कर मिक्सी या फिर सिलबट्टे में पीस कर डालोगे तो खाने की टेस्ट जो होती है वो तो गुना बढ़ जाती है। तो हमें जब भी इस तरह की रेसिपी बनानी होती है तो हम इसे सिलबट्टे या फिर ग्राइंडर में पीस कर ही बनाते हैं। तो अब ये हमारे मिक्स से मसाले रेडी हो चुके हैं। अभी मम्मा मेरी लहसुन पीस रही हैं, उसके बाद मिर्च और गोल मिर्च। तो अब हो चुके हैं मसाले और ये देखिए mutton पूरी तरह से फ्राई हो चुका है और इसमें हमने थोड़ा नमक भी डाला है। अब ये नमक डालने के बाद और ये खड़े लहसुन खड़े लहसुन डालने से ना लहसुन में भी अलग सी टेस्ट आती है और mutton में भी। और ये देखिए कितनी अच्छी रेड हो चुकी है, ये ब्राउनिश हो चुकी है। अब इसमें हम सारे मसाले डालेंगे और हल्दी डालेंगे और उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे।
mutton में मसालों का भुनना बहुत ज़रूरी है। और ये देखिए, मेरी मम्मा को फेस रिवील करने में थोड़ी अच्छी नहीं लग रही थी, वो फ़र्स्ट टाइम ये वीडियो में थी तो उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे मत दिखाओ, तुम जो रेसिपी दिखाना चाहती हो वो दिखाओ, मैं फिर कभी वीडियो में तुम्हारी आऊँगी। तो मैंने उन्हें छोड़ दिया। और ये देखिए, इसमें थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की पानी डालकर आप इसे अच्छी तरह से चलाते रहें। और ये देखिए, इसका कलर, इसका टेक्सचर किस तरह का हो गया है, ये पूरी तरह से रेड हो चुका है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और मसाले और ये फ्राई हुए या नहीं चेक करने के लिए आप देख सकते हो कि इसमें जो ऑयल होता है ना, तेल, वो इसमें दिखने लगा है। मैंने तेल की क्वांटिटी नहीं बताई थी, माफ़ कीजिएगा, बट तेल इसमें आपको लगभग डेढ़ सौ ग्राम डालनी है, क्योंकि ये वन के जी mutton है तो आपको डेढ़ सौ ग्राम ऑयल डालनी है। वैसे आप जितना कम या ज़्यादा तेल डाल सकते हो वो आपकी मर्ज़ी है, बट mutton में ज़्यादा तेल का यूज़ हम लोग नहीं करते हैं। तो ये देखिए, ये फ्राई हो चुका है। मेरी मम्मा अभी कुकर में इसे डालने वाली है, तो कुकर प्रेशर में थोड़ा तेल डालेगी और ऑयल डालने के बाद अब प्रेशर कुकर को गर्म करना है। ये देखिए, ऑयलिंग हो चुकी है प्रेशर कुकर में और mutton भी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, उसकी कलर भी चेंज हो चुकी है, वो बिल्कुल रेड दिख रही है। तो कम चीज़ों में अच्छी, अच्छा खाना बनाना यही एक गृहिणी की पहचान होती है। और मुझे लगता है कि मेरी माँ ये बखूबी कर लेती हैं। तो इतने कम चीज़ों में आप देख सकते हो कि उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से mutton को बनाया है। ये देख देख सकते हैं आप। अब वो कढ़ाई को नीचे रखती हैं और कुकर को ऊपर चढ़ाकर ऑयल गरम हो चुकी है और अब वो सारे mutton को कुकर में डालें। कुकर में डालने से क्या होता है कि mutton बहुत जल्दी फ्राई हो, ये पक जाती है और ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। ये देखिए, ये कढ़ाई से कुकर में ट्रांसफ़र हो रही है। सारे mutton उसमें डल रहे हैं और इसके बाद हम उसे हल्के हल्का चलाएंगे। देखिए, हल्का हल्का उसमें तेल जो वो गर्म हो चुकी है ऑयल, तो उसमें मिक्स करनी है हमें। और ये मिक्स हो चुकी है और जो भी बचा हुआ है वो सारा का सारा आपको डालना है उसमें।
ये डल चुका है, उसके बाद मेरी मम्मा ने पानी डाला है उसमें। अब धीरे धीरे क्वांटिटी जितनी mutton की क्वांटिटी है, उस बेसिस पे आप पानी डालते जाइए। इतना पानी तो होना चाहिए कि वो mutton पूरी तरह से उस, उसमें डूब जाए। ये देखिए आप, mutton वो क्या है, वो पूरी तरह से डूब चुका है पानी के अंदर जा चुका। अब इसमें हम डालते हैं garam masala और अच्छे से चलाते हैं, हम इसे मिक्स करते हैं। उसके बाद ये देखिए ऑयल कितनी अच्छी तरह से दिख रही है। कुकर को बंद करते हैं और कुकर बंद करने के बाद हम इसे तीन सीटी होने का वेट करेंगे। वैसे तो हमारे घर में तीन सीटी होने के बाद mutton पक जाती है, बट अब आप देखिए ये आप अपने हिसाब से देखिएगा। और ये mutton पक चुकी है और हम अभी निकालते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye bye, see ya.